Hello everyone, welcome to Online Study Point. आज है 26 जुलाई, लेकिन कल की क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए आज के इस वीडियो में हम 25 और 26 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं इन्हें कवर करेंगे। यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। रिविजन कर लेते हैं, किस देश ने क्यूबा में ऊंचाई वाले गुब्बारों के जरिए लोगों तक इंटरनेट पहुंचाने की योजना बनाई है? ऐसी योजना अमेरिका के द्वारा बनाई गई है, क्योंकि क्यूबा में अभी क्या चल रहा है? प्रोटेस्ट चल रहा है। ऐसा प्रोटेस्ट सरकार के खिलाफ जो कि पिछले 30 से 40 साल में कभी नहीं चला था, और इसका फ़ायदा उठा रहा है अमेरिका। किस देश ने पहली बार भारत को ट्रॉइका प्लस मीटिंग के लिए आमंत्रित किया है? तो यह रशिया के द्वारा इनवाइट किया गया है। ट्रॉइका मतलब कि इसमें रशिया, चाइना और अमेरिका शामिल थे, लेकिन अफगानिस्तान में शांति लाने के लिए पहली बार इसमें भारत को भी शामिल किया गया है, ट्रॉइका प्लस। डीआरडीओ ने सरफेस टू एयर वॉर करने वाली किस नई पीढ़ी की मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? आकाश एनजी मिसाइल। केंद्र सरकार ने केंद्रीय विश्वविद्यालय की मंजूरी कहाँ दी है? तो ये बनाया जाएगा लद्दाख में। किस राज्य सरकार ने कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के लिए बाल सेवा योजना की शुरुआत की है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। और देखिए, आज आप लोगों को वीडियो का जो फॉर्मेट है ये बदला हुआ लगेगा। वीडियो थोड़ा शॉर्ट भी हो सकता है आज का, क्योंकि हेल्थ इशू के कारण मुझे वीडियो बनाने में दिक्कत जा रही है। तो ये प्रॉमिस है कि कल से प्रॉपर वही डिटेल्ड वीडियो होगा जैसा कि मैं आप लोगों को पढ़ाती रही हूँ। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्रियों की बैठक 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसे होस्ट करने जा रहा है इटली। जी ट्वेंटी यानी आप सभी समझते ही हैं, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज। अभी लास्ट ईयर जो इसकी बैठक आयोजित की गई थी, कहाँ आयोजित की गई थी? सऊदी अरेबिया में। इसके बारे में हम आगे डिस्कस भी करेंगे। फिलहाल हम ये देख रहे हैं कि इस साल की ये जो मीटिंग है जी ट्वेंटी की, इसे इटली होस्ट करेगा। और ये जो जी ट्वेंटी की मीटिंग होगी ये इस साल के अंत तक अक्टूबर नवंबर में आयोजित की जाएगी। पर्पस ये है कि जैव विविधता को बढ़ावा देना, महासागरों का संरक्षण, जलवायु ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण के बारे में इस समिट में चर्चा की जानी है। और प्रेजेंट टाइम में यदि देखा जाए तो भूपेंद्र यादव ये हमारे भारत के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री हैं। तो अब हम जान लेते हैं इटली के बारे में। इटली की राजधानी है रोम। रोम ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? टाइबर नदी के किनारे। रोम में ही हेडक्वार्टर स्थित है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का। साथ ही इटली की गंगा ये किस नदी को कहते हैं? तो ये पो नदी को ही कहा जाता है। अभी पिछले ही महीने जो इटली है इसने यूरो ट्रॉफी 2020 ये अपने नाम की है। तो अब हम जान लेते हैं जी ट्वेंटी के बारे में, that is group of twenty. देखिए ट्वेंटी देश नहीं है, उन्नीस देश है इसमें और एक समूह है। कौन सा? यूरोपीय यूनियन का। यूरोपीय यूनियन में फिलहाल कितनी कंट्रीज हैं? ब्रिटेन के एग्जिट होने के बाद अब इसमें ट्वेंटी सेवन कंट्रीज हैं। इसकी स्थापना हुई थी 1999 में और इसका जो पहला सम्मेलन 2008 में हुआ था। अभी लास्ट ईयर हुआ था सऊदी अरब में।
इस साल होगा इटली में, यानी कि इटली 2021 में होस्ट करेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट होगा सत्रहवा, इसे होस्ट करेगा इंडोनेशिया। ध्यान रखें पहले इसे भारत होस्ट करने वाला था, लेकिन अब भारत इसे होस्ट करेगा 2023 में, और जब भारत इसे होस्ट करेगा तब इसका अठारहवा एडिशन होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले भारत के पहले अंतरिक्ष टूरिस्ट ये कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं संतोष जॉर्ज कुलांगरा। ये है कौन? तो ये केरल के रहने वाले हैं और ये भारत के पहले स्पेस टूरिस्ट बनने जा रहे हैं। इनकी उम्र है उनतालीस साल और ये कब तक, अब तक करीब 130 देशों की यात्रा कर चुके हैं। और अंतरिक्ष होता क्या है, पहले भी मैंने आप लोगों को बताया है कि समुद्र तल से 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक काल्पनिक रेखा आप कह सकते हैं, जिसे हम कहते हैं कर्मन रेखा। इसके ऊपर जाने पर यह कहलाता है अंतरिक्ष, जहां से अभी हाल ही में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति जेफ बेजोस ये अंतरिक्ष की यात्रा पर होकर आए हैं। तो अब है ये कि भारत की तरफ से जाने वाले हैं अंतरिक्ष टूरिस्ट बनकर के, नाम है संतोष जॉर्ज कुलांगरा। अच्छा, एक और नाम अभी चर्चे में था, सिरिसा बांदला का। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला यदि पूछा जाए कल्पना चावला है। दूसरी महिला यदि पूछा जाए तो यह है सेरेना विलियम्स। तीसरी यदि पूछा जाए तो यह है सिरिसा बांदला। लेकिन आपसे यदि पूछा जाए कि अंतरिक्ष में जाने वाली भारत में जन्मी दूसरी महिला कौन है, तो देखिए पहली तो है कल्पना चावला, इनका जन्म भारत में हुआ, और भारत में जन्मी दूसरी महिला है सिरिसा बांदला। यहाँ पर आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि सेरेना विलियमसन ये भारतीय मूल की तो थी, लेकिन इनका जन्म भारत में नहीं हुआ था। इनके पिताजी 1965 में अमेरिका चले गए थे और सिरिसा सॉरी सेरेना विलियमसन का जो जन्म है ये अमेरिका में ही हुआ था। स्पेस पहुंचने वाले पहले व्यक्ति यानी कि अंतरिक्ष पर जाने वाले पहले व्यक्ति थे यूरी गागरिन, रशिया से थे। और पहली महिला यदि पूछी जाए वेलेंटीना तेरेस्कोवा, ये भी रशिया से थी। पहले भारतीय यदि पूछा जाए राकेश शर्मा, और पहली भारतीय महिला पूछा जाए तो ये कल्पना चावला थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश अनुवांशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है? तो ये भी हाल ही में बन गया फिलीपींस। कुछ समय पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में जेनेटिकली मॉडिफाइड गेहूं को मान्यता देने वाला विश्व का पहला देश ये अर्जेंटीना बना था। इसने इस गेहूं को नाम दिया था एच बी फोर। यहाँ हम बात कर रहे हैं कि हाल ही में जो फिलीपींस है इसने अनुवांशिक रूप से संशोधित ये जो गोल्डन राइस है इसके व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी दे दी है। गोल्डन राइस जो कि कुछ इस तरह से होता है। मैं आप लोगों को बता दूं, वैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा कि चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन बी। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि ये जो गोल्डन राइस होता है इसमें विटामिन ए पाया जाता है, क्योंकि आप ये जानते ही हैं विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, रतौंधी रोग।
तो आप कह सकते हैं रतौंधी जो कि आंखों का एक डिसीज़ है, विशेषज्ञों का ये मानना है कि इस चावल के इस्तेमाल से दुनिया के जो विकासशील देश हैं इन क्षेत्रों में ये चावल बच्चों की जान बचाएगा और विशेषकर जो अंधेपन के शिकार हो जाते हैं इससे लड़ने में भी ये मदद कर सकेगा। साधारण चावल साधारण चावल और गोल्डन चावल, इसमें क्या अंतर है? तो देखिए, जो साधारण चावल होता है इसमें बीटा कैरोटीन तो पैदा होता है लेकिन ये दाने में नहीं पाया जाता, जबकि जो गोल्डन राइस है इसके दाने में ही बीटा कैरोटीन पाया जाता है। और जो किसान हैं जैसे सामान्य चावल की खेती करते हैं सेम वैसे ही गोल्डन राइस ये उगा सकेंगे। और इसे ही मान्यता देने वाला पहला देश बना है फिलीपींस। फिलीपींस की राजधानी है मनीला। अच्छा, मनीला में किसका हेडक्वार्टर स्थित है? एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का। आप लोगों को ये भी याद रखना है, देखिए चावल की बात आ रही है इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान ये फिलीपींस में है। जबकि यदि पूछा जाए कि भारत का राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, तो ये कटक ओडिशा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, किस फुटबॉल खिलाड़ी को ए I F F महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 से सम्मानित किया गया है? तो ये भी हाल ही में सम्मानित की गई हैं बाला देवी। देखिए आज के मोस्टली क्वेश्चन स्पोर्ट्स से रिलेटेड है क्योंकि टोक्यो ओलंपिक शुरू हो चुका है, इससे रिलेटेड नए नए क्वेश्चन बन रहे हैं। तो बाला देवी को चुना गया है ए I F F महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर. साथ ही आप लोगों को एक और नाम याद रखना है, मनीषा कल्याणा का, जिन्हें A I F F emerging footballer of the year 2020 चुना गया है। ये ए I F F ये है क्या? तो इसकी फुल फॉर्म बनती है अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ, इंग्लिश में आप कह सकते हैं ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1937 में, हेडक्वार्टर स्थित है दिल्ली में और इसके जो अध्यक्ष हैं ये है प्रफुल्ल पटेल। तो महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर ये तो बाला देवी को चुना गया है, जबकि पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर इसी सीजन के लिए ए I F F के द्वारा जो कि चुने गए हैं संदेश जिंगजन, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। और ए I F F के बारे में पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया है। देखिए फुटबॉल से रिलेटेड एक और संघ का नाम आप याद रख सकते हैं, FIFA, federation international the football association. स्थापना हुई थी 1904 में, हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत का पहला मेडल किस खिलाड़ी ने जीता है? तो भारत को पहला मेडल मिल चुका है जो कि दिलाया है मीराबाई चानू ने। वेट लिफ्टर हैं, मणिपुर से बिलोंग करती हैं और इन्होंने ये जो अवार्ड है ये 49 की 49 किलोग्राम की कैटेगरी में जीता है। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने 75 लाख रुपए के इनाम की भी घोषणा कर दी है। तो भारत के लिए प्राउड मोमेंट है, इन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिया है। आप लोगों को ये भी याद रखना है कि ये जो टोक्यो ओलंपिक हो रहे हैं इसमें जो उद्घाटन समारोह है इसमें ध्वजवाहक कौन है? तो ध्वजवाहक हैं मैरी कॉम, जबकि जो समापन समारोह होगा इसमें ध्वजवाहक होंगे बजरंग पुनिया।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ताइवान सरकार ने किस देश में अपना पहला कार्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? तो ताइवान के द्वारा इसका पहला ऑफिस जो कि स्थापित किया जाएगा लिथुआनिया में। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है? तो देखिए, ये तो आप सभी जानते हैं कि चाइना का प्रभाव ये हमेशा से ही ताइवान में रहा है, मतलब कि ये अलग कंट्री भले ही है लेकिन ये पूरी तरह से चाइना के ही हिस्से में आता है। अभी तक इसे स्वतंत्र पहचान तो मिली नहीं है। तो अब कहने का मतलब है कि लिथुआनिया में ये खुद के नाम का, मतलब कि ताइवान के नाम का अपना पहला ऑफिस खोलने जा रहा है, दुनिया को ये जताने के लिए कि कहीं ना कहीं हम भी एग्जिस्ट करते हैं। तो अभी यदि हम बात करें ताइवान की, सॉरी लिथुआनिया की, यूरोपियन कंट्री है, आप देख पा रहे हैं ये है बाल्टिक सी। बाल्टिक सी के किनारे जो तीन कंट्रीज स्थित हैं, कौन कौन सी? एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, यही तीन कंट्रीज कहलाती हैं बाल्कन कंट्रीज। और यही अपना हेड ऑफिस खोलने जा रहा है ताइवान। लिथुआनिया की यदि हम बात करें तो इसकी कैपिटल है विनीसियस, करेंसी है यूरो। मध्य प्रदेश में किस शहर को यूनेस्को द्वारा अपने ऐतिहासिक शहरी लैंडस्केप परियोजना के तहत चुना गया है? तो ये चुना गया है ग्वालियर और ओरछा, इन दोनों को ही। और अभी लास्ट ईयर ही ग्वालियर और ओरछा दोनों को ही यूनेस्को के अस्थायी धरोहर की लिस्ट में भी शामिल किया गया था और अब इन्हें ऐतिहासिक शहरी लैंडस्केप परियोजना के तहत चुन भी लिया गया है। दोनों स्थित है मध्य प्रदेश में। अब यदि हम बात करें मध्य प्रदेश की तो इसकी राजधानी भोपाल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल अभी हाल ही में बनाए गए हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल और मुख्य न्यायाधीश है जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक। सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश में ही है और मध्य प्रदेश के तीन स्थल हैं जिसे यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। पहला तो है खजुराहो के टेम्पल 1986 में शामिल किया गया। दूसरे हैं सांची के स्तूप 1989 में शामिल किया गया और तीसरा है भीमबेटका की गुफाएं, जिन्हें 2003 में यूनेस्को के world heritage world heritage site में शामिल किया गया था। और यहाँ का एक प्रमुख नेशनल पार्क है Bandhavgarh national park. Hot air balloon की सुविधा देने वाला ये भारत का पहला टाइगर रिजर्व भी बना था बांधवगढ़, इसका नाम आप याद रखेंगे। साथ ही अभी हाल ही में एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में मध्य प्रदेश ये रहा था टॉप पर। स्मार्ट सिटीज़ की जो लिस्ट जारी की गई थी इसमें भारत के दो शहर टॉप पर हैं, एक तो है इंदौर, दूसरा है गुजरात का सूरत शहर। अगला है, हाल ही में किस राज्य के वेल्लोर के कांटेदार बैगन को जीआई टैग दिया गया है? तो ये जो प्रोडक्ट है ये रिलेटेड है वेल्लोर से और वेल्लोर जो कि स्थित है तमिलनाडु में, इसे भी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। किसी भी प्रोडक्ट को यदि जीआई टैग मिलता है तो क्या होता है कि उसे एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान भी मिल जाती है, साथ ही उसके उत्पादन में भी वृद्धि देखने को मिलती है क्योंकि मांग बढ़ जाती है। यदि आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले किस प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला था, तो 2004 में सबसे पहले मिला था दार्जिलिंग की चाय को। फिलहाल मिला है तमिलनाडु के इस प्रोडक्ट को। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई।
और चेन्नई में ही ओला के द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना ये स्थापित किया जाना है। यहाँ के मुख्यमंत्री अभी हाल ही में बनाए गए हैं एम के स्टालिन। एम नेत्रा ये तमिलनाडु से ही बिलोंग करती हैं, जिन्हें यूनाइटेड नेशन के द्वारा goodwill ambassador to the poor appoint किया गया था। और अभी यहाँ तो बात की जा रही है जीआई टैग प्रोडक्ट की, तो एक एक ऑप्शन से हम रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि तमिलनाडु के और भी कुछ प्रोडक्ट हैं, जैसे कि डिंडीकुला ताला, कडांगी साड़ी, इन्हें कुछ समय पहले ही जीआई टैग मिला था। केरल की यदि हम बात करें तो यहाँ का एक प्रोडक्ट है मरियूर गुड़, ओडिशा की कंधमाल हल्दी और मध्य प्रदेश का कड़कनाथ मुर्गा, इन सभी को जीआई टैग मिल चुका है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक में सबसे कम उम्र के और सबसे उम्र दराज एथलीट ये कौन बने हैं? तो देखिए सबसे कम उम्र के यदि पूछा जाए तो ये बने हैं हैंड जाजा। इनकी उम्र कितनी है? तो ये है मात्र बारह साल की। ये सीरियाई टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। यदि सबसे ज़्यादा पूछा जाए तो ये है मेरी हेना, इनकी उम्र है छाछठ यानी कि सिक्सटी सिक्स ईयर हैं। ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं और ये घुड़सवार हैं। तो इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। इसका राइट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। एक है सबसे कम उम्र के जो कि है हैंडजाजा और एक है सबसे अधिक उम्र के मेरी हैना। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से जो सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था नोएडा। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में लिवरपूल को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट से बाहर कर दिया गया है, यह किस देश में स्थित है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.